नमस्कार दोस्तों, मैं उदय लाड फिर एक बार स्वागत करता हूं आप सभी का चहीते चैनल इंडियन मुर्गी पालन पर वीडियो देखने वाले और मुर्गी पालक भाई का आज के वीडियो में तहे दिल से बहुत बहुत स्वागत। दोस्तों थंबनेल देखा, टाइटल पढ़ा, हाँ दोस्तों सामान्य मुर्गी पालक भाइयों का सबसे बड़ा सवाल, क्या देसी मुर्गियों को फीड के तौर पर आप बॉयलर मुर्गी का चिकन वेस्टेज डाल सकते हो? हाँ दोस्तों, यह फिलहाल का है सबसे बड़ा सवाल, क्या देसी मुर्गियों को फीड के तौर पर आप बॉयलर मुर्गियों का चिकन वेस्टेज यहां पर डाल सकते हो? यह सवाल आपके मन का है, यह सवाल मेरे मन का है। आज भारतवर्ष का हर सामान्य मुर्गी पालक भाई यहां पर पूछ रहा है, क्या देसी मुर्गियों को फीड के तौर पर आप बॉयलर मुर्गियों का चिकन वेस्टेज यहां पर डाल सकते हो? इस सवाल का सटीक जवाब प्राप्त करने के लिए आप इस वीडियो को शुरुआत से लेकर यहां पर अंत तक देख लीजिए। वीडियो को अंत तक देखते हुए यदि आपको यह वीडियो पसंद आ जाए तो जरूर इस वीडियो को यहां पर एक लाइक कर दीजिए। ज्यादा से ज्यादा किसान भाई और मुर्गी पालक भाइयों तक इस वीडियो को पहुंचाने के लिए जरूर इस वीडियो को यहां पर शेयर कर दीजिए। शेयर करने के लिए आप personal WhatsApp number, WhatsApp group, Telegram group, Facebook, Instagram, Snapchat, इन सोशल मीडिया के साधनों का इस्तेमाल करते हुए जरूर इस वीडियो की लिंक को यहां पर शेयर कर दीजिए। रहा होगा आपका सब्सक्राइब करना, तो आप सभी किसान भाई और मुर्गी पालक भाइयों से हाथ जोड़कर अनुरोध करता हूं कि दोस्तों आप सभी को तो मैंने अपना माना है और आखिरी सांस तक आप सभी को मैं अपना ही मानता रहूंगा। यदि आप भी मुझे अपना और घर का सदस्य यहां पर मानते हो तो जरूर इस चैनल को यहां पर सब्सक्राइब कर लीजिए। सब्सक्राइब करने के लिए इस वीडियो के दाईं तरफ निचली साइड में आ जाइए। वहां पर आने के बाद दिखाई देने वाले लाल रंग के सब्सक्राइब के निशान को टच कर दीजिए। उसके बाद कलर चेंज हो जाएगा, बगल में एक घंटी आएंगी, इस घंटी को टच करते हुए ऑल इस नोटिफिकेशन को ऑन कर दीजिए ताकि आने वाला हर वीडियो आपको यहां पर समय समय पर मिलता रहेगा।
तो देखिए दोस्तों, सामान्य मुर्गी पालक भाइयों का सबसे बड़ा सवाल, क्या देसी मुर्गियों को फीड के तौर पर आप बॉयलर मुर्गियों का चिकन वेस्टेज इस्तेमाल कर सकते हो? आपके मन का जो सबसे बड़ा सवाल है, क्या बॉयलर मुर्गियों का चिकन वेस्टेज हम देसी मुर्गियों में यहां पर फीड के तौर पर इस्तेमाल कर सकते हैं? यह सवाल क्यों उत्पन्न हुआ है? क्योंकि हमारा फीड का खर्चा बढ़ रहा है और इसी वजह से बॉयलर मुर्गियों का चिकन वेस्टेज बहुत आसानी से मिलता है। और आप में से बहुत सारे मुर्गी पालक भाई यहां पर सोचते हैं कि हम बॉयलर मुर्गियों का चिकन वेस्टेज लाएंगे, मुर्गियों को देंगे तो हमारा फीड का खर्चा कम होगा, यकीनन होगा। लेकिन क्या बॉयलर मुर्गियों का चिकन वेस्टेज देसी मुर्गियों को डालना चाहिए? इसके बारे में लेते हैं अधिक जानकारी। लेकिन मैं जानकारी आपको दूं उससे पहले सबसे बड़ी खुशी की खबर कि मैंने आपके लिए इंडियन मुर्गी पालन के नाम से नया व्हाट्सएप ग्रुप ओपन कर दिया है। इस व्हाट्सएप ग्रुप में ज्वाइन होना चाहते हो तो आप मुफ्त में भी हो सकते हो। ज्वाइन होने के लिए इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में व्हाट्सएप ग्रुप की लिंक है, उसे जाकर आप टच कर दीजिए और मुफ्त में हमारे साथ यहां पर जुड़ जाइए। और साथ ही साथ में दोस्तों, आपकी सेवा करने के लिए मैंने भारतवर्ष में कश्मीर से लेकर कन्याकुमारी तक, गुजरात महाराष्ट्र की सीमाओं से लेकर अरुणाचल की सीमाओं तक दोस्तों एक ऐसा अनोखा ट्रेनिंग प्रोग्राम लॉन्च किया है, जिसमें केवल पांच सौ रुपए के मासिक शुल्क पर आपको उत्पादन से लेकर बिक्री तक पूरा पूरा नॉलेज दिया जाएगा, जिसमें फीड मैनेजमेंट सिखाई दिखाई जाएगी, आपको वैक्सीन मैनेजमेंट बताई जाएगी, इंक्यूबेटर का इस्तेमाल करते हुए ज्यादा से ज्यादा चूजों का प्रोडक्शन और जो माल तैयार होगा उसके लिए मार्केट किस प्रकार से तैयार की जाती है, इन सभी सवालों के जवाब खुद मैं दूंगा, खुद मैं ट्रेनिंग दूंगा, जिस माध्यम से आपको लाखों का मुनाफा कमाने से कोई भी वंचित नहीं कर पाएगा। अगर आपको भी उत्पादन से लेकर बिक्री तक, अगर आपको भी प्रोडक्शन से लेकर मार्केटिंग तक पूरा नॉलेज चाहिए, अगर आपको भी देसी मुर्गी पालन के व्यवसाय के माध्यम से लाखों का मुनाफा कमाना है तो तुरंत आप हमारे इंडियन मुर्गी पालन के साथ जुड़ सकते हो। ट्रेनिंग के लिए जुड़ने के लिए एक कॉल कर दीजिए चौरासी इक्कीस बयासी बासठ बासठ पर। यहां पर जब आपका कॉल आएगा तो मैं फोन उठाऊंगा, मैं आपको पूरी जानकारी दूंगा। उसके बाद ठीक लगे जुड़ जाइए, नहीं लगे छोड़ दीजिए, किसी पर जबरदस्ती नहीं है। लेकिन केवल पाँच सौ रुपए के मासिक शुल्क पर आपको लाखों का मुनाफा प्राप्त करवा कर देने वाली दुनिया की कोई भी दूसरी संकल्पना आपको प्राप्त नहीं होगी।
तो आशा है कि जिन्हें लगता है अच्छा जुड़ जाएंगे, नहीं है छोड़ देंगे, कोई ज़बरदस्ती नहीं है। तो देखिए दोस्तों, आपके मन में जो सबसे बड़ा सवाल था कि बॉयलर मुर्गियों का जो चिकन वेस्टेज होता है, अगर वह चिकन वेस्टेज लाकर हम हमारी मुर्गियों को देंगे तो क्या चलेगा? तो देखिए दोस्तों, बॉयलर मुर्गियों का चिकन जो होता है उसमें बीमारियों का खर माना जाता है, यानी कि बॉयलर चिकन का जो शॉप होता है उसे बीमारियों का शॉप कहा जाता है दोस्तों। और ऐसी परिस्थितियों में जो हमारे लिए हितकारक नहीं है वह हमारे मुर्गियों के लिए क्या हितकारक हो सकता है? वहां पर अनेकों मुर्गियां होगी जिससे आपको बीमारी यहां से वहां, वहां से यहां फैलती हुई दिखाई देगी। और मुझे बताइए, बीमारू मुर्गी को भी चिकन शॉप वाला कट करके बेच देता है, ऐसे में फिर गारंटी कौन लेगा? और क्यों हमारे फार्म को हमारे हाथों से खतरे में लाना है दोस्तों? इसलिए दो चार रुपए बचाने के खातिर आप इतना बड़ा जोखिम मत लीजिए कि आप बीमारियों को ही अपने घर पर यहां पर लाओगे। तो दोस्तों, आपका जो सवाल था कि बॉयलर मुर्गी का चिकन वेस्टेज क्या आपको देसी मुर्गियों को देना है, तो 101 टका बॉयलर मुर्गियों का चिकन वेस्टेज देसी मुर्गियों को यहाँ पर देना नहीं है। अगर आप देते हो तो आप अपने लिए वहां पर गड्ढा खोद रहे हो। दोस्तों, मेरा काम है सचेत करना, सूचित करना। बॉयलर मुर्गियों में बीमारी होने का खतरा बहुत ज़्यादा होता है और इसीलिए आपसे विनती करता हूं कि बॉयलर मुर्गी का चिकन वेस्टेज यदि आप दे रहे हो या देने का सोच रहे हो तो इस विचार को त्याग दीजिए और बॉयलर मुर्गी का चिकन वेस्टेज अपने मुर्गी पालन के फार्म में 100% मत दीजिए। अगर आपके पास दूसरी मुर्गियाँ जो हम कहते हैं कि ग्राम प्रिया है, गिरिराज है, वनराज है, पाथरडी है, ग्राम प्रिया है, कावेरी है, सोनाली है, ब्लैक एस्ट्रोलॉप है, बी बी थ्री हंड्रेड है, बी बी थ्री एटी है, वाइट लेग और नया आर आई आर है, डबल एफ जी है, इन मुर्गियों का चिकन वेस्टेज कहीं पर मिलता है तो यह आप ज़रूर डाल सकते हो। लेकिन बॉयलर मुर्गियों का चिकन वेस्टेज 100% अपने मुर्गी पालन के फार्म पर यकीनन इस्तेमाल मत कीजिए। तो आपको यहाँ पर मैंने बताने की पूरी कोशिश की है। आखिर में आपका सोच विचार देखिए, लेकिन मेरा कहना है कि 100% बॉयलर मुर्गियों का चिकन वेस्टेज यहाँ पर त्याग दीजिए। तो यही जानकारियाँ तो मैं मेरे ऑनलाइन ट्रेनिंग में देता हूँ, जिस माध्यम से बहुत सारे देसी मुर्गी पालक भाई मेरे साथ जुड़कर आज लाखों का मुनाफा प्राप्त कर रहे हैं। क्या आपको भी देसी मुर्गी पालन के इस व्यवसाय के माध्यम से लाखों का मुनाफा प्राप्त करना है? अगर हाँ, तो हमारे इंडियन मुर्गी पालन के ट्रेनिंग प्रोग्राम के साथ आप तुरंत यहाँ पर जुड़ जाइए। जुड़ने के लिए दोस्तों आप संपर्क कर सकते हो चौरासी इक्कीस बयासी बासठ बासठ पर, जहां पर मैं फ़ोन उठाऊंगा, आपको विस्तार से समझाऊंगा। उसके बाद ठीक लगे जुड़ जाइए, नहीं लगे छोड़ दीजिए, किसी पर कोई जोर ज़बरदस्ती यहाँ पर नहीं है। और इंडियन मुर्गी पालन के नाम से हमने व्हाट्सएप ग्रुप तैयार कर दिया है। व्हाट्सएप ग्रुप मुफ्त में है। इसकी सेवाएं लेने के लिए आप तुरंत जो है दोस्तों इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में व्हाट्सएप ग्रुप की लिंक को टच कर दीजिए, यानी कि आप मुफ्त में हमारे इंडियन मुर्गी पालन के व्हाट्सएप ग्रुप के साथ जुड़ जाओगे।
तो दोस्तों, यह पूरा वीडियो था जिसमें मैंने बताने की पुरजोर कोशिश की कि आपको बॉयलर मुर्गियों का चिकन वेस्टेज देसी मुर्गी पालन में फीड के तौर पर करना नहीं है। इसके बारे में कोई समस्याएं होगी तो पूछ लीजिए कमेंट सेक्शन के ज़रिए, आने वाले वीडियो के माध्यम से सोल्यूशन देने की पुरजोर कोशिश करूंगा। दोस्तों, आज का यह वीडियो कैसा लगा कमेंट सेक्शन में लिखकर भेजिए, पसंद आया होगा ज़रूर लाइक कर दीजिए। ज़्यादा से ज़्यादा किसान भाई और मुर्गी पालक भाइयों तक यह वीडियो पहुंचाने के लिए ज़रूर शेयर कर दीजिए। शेयर करने के लिए आप personal WhatsApp number, WhatsApp group, Telegram group, Facebook, Instagram, Snapchat, इन सोशल मीडिया के साधनों का इस्तेमाल करते हुए ज़रूर लिंक को यहाँ पर शेयर कर दीजिए। रहा होगा आपका सब्सक्राइब करना, तो आप सभी किसान भाई और मुर्गी पालक भाइयों से हाथ जोड़कर अनुरोध करता हूँ कि दोस्तों, आप सभी को तो मैंने अपना माना है, आखिरी सांस तक अपना ही मानता रहूँगा। यदि आप भी मुझे अपना और घर का सदस्य मानते हैं तो कृपया सब्सक्राइब कर लीजिए। सब्सक्राइब करने के लिए इस वीडियो के दाईं तरफ निचली साइड में आ जाइए, वहां पर आने के बाद दिखाई देने वाले लाल रंग के सब्सक्राइब के निशान को टच कर दीजिए। उसके बाद कलर चेंज हो जाएगा, बगल में घंटी आएंगी, इस घंटी को टच करते ऑल इस नोटिफिकेशन को ऑन कर दीजिए ताकि आने वाला वीडियो आपको समय समय पर मिलता रहेगा। तो दोस्तों, ऐसा ही एक नया वीडियो लेकर मैं आपका दोस्त उदय लाड आप सभी के चहेते चैनल इंडियन मुर्गी पालन पर आपको मिलता रहूंगा। तब तक के लिए मेरे हर किसान भाई का आज के वीडियो में तहे दिल से बहुत बहुत आभार।